Hello students, welcome back to Arjun coaching classes. Arjun coaching classes में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, वेडनेसडे को मैं एक GROUP D की QUARTER पर वीडियो रिकॉर्ड किया था, आज भी एक रिकॉर्ड कर रहा हूँ एक वीडियो, ठीक है। लेकिन आज की जो वीडियो है दोस्तों, उसमें जो GROUP D QUARTER है वो मैं Tiles वाला बताना चाहूँगा, क्योंकि अब काफ़ी सुधार कर रहे हैं कंस्ट्रक्शन वाले लोग, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं, शुरू करते हैं। तो आइए देखते हैं। अरे धीरे धीरे मत आने आते हमें। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों कि ये बढ़िया आंगन है, स्पेस है, थोड़ा घुमा दिए। और यहाँ पर आप बढ़िया बागबानी कर सकते हैं, जो भी आप लोग को लगाना है। काफ़ी अच्छा व्यू है यहाँ पर, ठीक है दोस्तों। तो चलिए अब एंटर करते हैं अंदर की ओर, आइए। तो सबसे पहला जो रूम है दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये एक रूम है। आइए, यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, काफ़ी स्पेस है। आ, बाइक रखने के लिए, साइकिल रखने के लिए, जूता रखने के लिए ये काफ़ी अच्छा पोर्शन दिया गया है यहाँ पर, ठीक है दोस्तों। तो बाकी कुछ भी सामान है और भी रख सकते हैं। अच्छा, अगर आप लोग बाइक को बाहर रखेंगे तो भी अच्छा है। यहाँ पर दोस्तों एक सोफ़ा करके किसी कोई मेहमान आ रहे हैं तो एक सोफ़ा सेट भी डाल सकते हैं यहाँ पर एंट्रेंस में। और बाकी दोस्तों चलिए मैं इस रूम की खासियत बताना चाहूँगा। यहाँ दोस्तों Tiles लगी है, यहाँ देखिए दोस्तों, आइए यहाँ देखिए दोस्तों, मेन विशेषता मैं इस GROUP D स्टाफ की जो QUARTER है इसकी यही बताना चाहता हूँ दोस्तों। सबसे बढ़िया बढ़िया Tiles लगा है, है ना। और बाकी देख सकते हैं। अच्छा, इसमें मैं ये बताना चाहूँगा दोस्तों, जो एच आर ए होता है, ठीक है, वो एक्स वाई जेड सिटीज़ के हिसाब से होती है, ठीक है। और लाइट और, और है क्या? तो ये जो है दोस्तों, ये GROUP D QUARTER, यहाँ की जो एच आर ए है, ठीक है, यहाँ दोस्तों एच आर ए हम लोग को मिलता है 1800, ठीक है, क्योंकि ये आती है जेड सिटी में। अगर आप एक्स सिटी जैसे कि एट ही सिटी है, टोटल एट सिटीज़ है, जैसे दिल्ली हो गई, पुणे हो गई, है ना, मुंबई हो गई, कोलकाता हो गई, एच आर ए अगर आप QUARTER लेते हैं तो आपको एच आर ए नहीं मिलेगा, क्योंकि आप ऑलरेडी QUARTER ले लिए हैं। साथ में one hundred seventy rupees room rent कटता है और फाइव हंड्रेड रुपीज़ दोस्तों बिजली का कटता है और फिफ्टीन रुपीज़ आपका नल मतलब पानी का कटता है, ठीक है दोस्तों। तो ये हो गया जो डाटा था जो मुझे बताना था आप लोगों को, ठीक है। तो चलिए अब आगे आइए। ये एक रूम हो गया दोस्तों, बढ़िया आपका बेडरूम हो सकता है। यहाँ आप लोग जैसे एक, एक और वीडियो जो मैं बताया था भैया का, उसमें आप देख सकते हैं वहाँ बढ़िया पढ़ाई का माहौल था। यहाँ आप देख सकते हैं बढ़िया, ये सारे जो रहते हैं दोस्तों, इसको रेलवे नहीं देती, ये अपना सेल्फ रहता है, ठीक है। आगे आते जाइए।
काफ़ी साफ़ सुथरा Quarter है दोस्तों, देख सकते हैं आप। और यहाँ पर भी देख सकते हैं ये एक स्पेस है और काफ़ी अच्छा ये यहाँ मतलब चेंज किया गया है कंस्ट्रक्शन विभाग द्वारा, ठीक है। और इसके साथ दोस्तों यहाँ पर काफ़ी स्पेस है, यहाँ पर कुछ भी रख सकते हैं जैसे रखाया गया है स्टाफ के द्वारा। और यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों काफ़ी अच्छा आ, क्या बोलते हैं किचन है, यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी अच्छा किचन है, बढ़िया। यहाँ पर प्लेटफॉर्म दिया गया है, है ना, यहाँ पर आप गैस रख सकते हैं और एक खिड़की है। और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया इस तरीके से GROUP D स्टाफ का Quarter है। तो आप, मैं आशा करता हूँ कि आप लोग को इससे काफ़ी मोटिवेशन मिलेगी। चलिए आइए थोड़ा। अब दोस्तों यहाँ पर मैं आपको लेट बात दिखाता हूँ कैसे होती है GROUP D स्टाफ की जो देते हैं। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं आप बर्तन धो सकते हैं बढ़िया। और ये लाते जाइए थोड़ा आगे। यहाँ पर दोस्तों देखिए, इधर को टर्न कर दिए। इधर दोस्तों देख सकते हैं बढ़िया बाथरूम के लिए है ये, ठीक है, बाथ के लिए। और उधर देख सकते हैं दोस्तों लेट है, ठीक है। तो ये लेट बाथ अटैच नहीं है दोस्तों, लेकिन बढ़िया सेपरेट है और ये बहुत अच्छा चीज़ है जो रेलवे करती है, ठीक है। और उधर जो दोस्तों, उधर का कोई मतलब नहीं है, अपने को यहीं तक होता है। तो ये दोस्तों एक Quarter यहाँ तक होती है, ठीक है। तो काफ़ी काफ़ी अच्छा स्पेस देती है दोस्तों। GROUP D स्टाफ को भी काफ़ी अच्छा Quarter अलॉट होता है। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया Tiles वाला Quarter है, ठीक है। तो दोस्तों आप लोगों को मैं दिखाया एक GROUP D स्टाफ का और दूसरे जो GROUP D स्टाफ का है। तो दोस्तों काफ़ी डिफरेंस है, है ना। बढ़िया Tiles वाला भी आप Quarter अलॉट हो रहे हैं। और जो 2019 में जो फॉर्म निकले थे और जो 2021 में एग्ज़ाम दिलाएंगे उन लोग के लिए और भी क्वार्टर्स अलॉट होना शुरू होंगे दोस्तों, बनना शुरू होंगे और इसी वे में बनने की उम्मीद है। तो दोस्तों तो दोस्तों ये एंट्रेंस है, ठीक है। यहाँ पर आप गेट है समझ लीजिए, और जब आप जाएंगे, ठीक है दोस्तों, तो ये आंगन रहती है, है ना। यहाँ पर आप देख सकते हैं अमरूद का पेड़ है, ठीक है। ये आपका एंट्रेंस है। और चलिए पूरा दिखाते हैं कैसे होता है GROUP D के Quarter. दोस्तों यहाँ पर एक छोटा सा जगह दिया जाता है, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं क्या रखने का जगह है, साइकिल रख सकते हैं और कुछ भी आपका जो सामान है, जूता वगैरह, ठीक है, वो रख सकते हैं आप। ये एक छोटा सा पहला एंट्रेंस दिया जाता है, ठीक है। इसमें चाहें तो आप एक बढ़िया से सजा के एक सोफ़ा भी रखा जा सकता है, कोई मेहमान आते हैं बैठने के लिए तो, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों एक रूम रहता है, ठीक है, जिसमें आपका बेडरूम आप बना सकते हैं, जो भी आपका स्टडी रूम जो भी, ठीक है। तो भैया का आप देख सकते हैं कैसा है, ठीक है। तो ये स्टडी रूम भी है, समझिए बेडरूम भी है। और यहाँ पर मतलब खंड भी है, पठेरा भी है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी भैया पढ़ाई में ध्यान देते हैं और आप लोग भी यही होने वाले हैं अगर आप लोग GROUP D में आते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये बेड रेलवे द्वारा नहीं दिया गया है, खुद का बेड है। ठीक है, और यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग इलेक्ट्रिसिटी बिल क्या है, रेलवे काटती है दोस्तों पर मंथ। ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी एंड पानी का जो बिल है, ये आपका मेन रूम है जहाँ आपको अपना व्यवस्था करना होता है। ठीक है दोस्तों, और चलिए इसके बाद आगे देखते हैं क्या होता है। इसके बाद दोस्तों आप लोग को एक और मिलेगा यहाँ पर ये रूम, जहाँ पर आप लोग अपना और भी कुछ सामान जैसे कि फल सब्जी वगैरह जो भी लाएंगे यहाँ पर रख सकते हैं। ठीक है, सारा चीज़ मेन मैटर यह है दोस्तों आप अपने हिसाब से कैसे मैनेज करते हैं, है ना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से पूरा खंड है। ठीक है, और इसको और यहाँ पर दोस्तों एक छोटा सा बढ़िया से किचन दिया जाता है। किचन की खासियत यह है कि यहाँ पर उसको प्लेटफॉर्म बना दिया जाता है। ठीक है, जिसमें एक खिड़की है किचन में। और भैया काफ़ी पढ़ाई करते हैं, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर भी स्पीडी का लगाए हुए हैं। ठीक है, ताकि रिमाइंड होते रहेगा और पढ़ाई भी चलते रहेगी। ठीक है दोस्तों, तो ये इनका किचन हो गया, है ना। ये तीसरा रूम बोलिए और सेकंड रूम ये वाला हो गया। ये GROUP D quarter है दोस्तों, और पहला रूम जो हमने पहले जो दिखाया एंट्रेंस में। ठीक है, तो एक फैमिली के लिए सफिशिएंट है ये रूम। और आगे जाके देखते हैं दोस्तों इधर साइड क्या दिया जाता है। जब आप आएंगे दोस्तों तो इधर आपको दिया जाएगा पानी का, नहाने का व्यवस्था रहेगा। ठीक है, ये आप लोग का बाथरूम हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पानी, ये जो आता है पानी दोस्तों रेलवे का आता है, शाम को आता है और सुबह आता है, दो टाइम आता है पानी। ठीक है, और इसके ये जो है दोस्तों आपका लेटरिन रहेगा, समझ लीजिए। ठीक है, तो ये यही है दोस्तों मेन वीडियो में मैं ये बताना चाहूँगा कि कैसे होता है GROUP D स्टाफ का Quarter. अगर आप लोग रेलवे में अगर कोई सा भी आप पोस्ट में जाते हैं, चाहे वो ट्रैक मेंटेनर फोर हो, assistant signal and telecommunication post हो, कोई सा भी GROUP D में आप लोग को पोस्ट रहेगा तो दोस्तों इसी तरीके का Quarter मिलेगा, है ना। सबसे अच्छा Quarter का यह रहता है दोस्तों कि एंट्रेंस जो रहता है इसको आप बढ़िया से रख सकते हैं, है ना, मतलब और सजा सकते हैं, और बाकी आपका ये रूम रहेगा, इसमें आप अपने फैमिली को भी एडजस्ट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों।